Hi welcome to my channel. इस video में सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर 23। तो ध्यान दीजिएगा, in the new budget the price of petrol rose by 10%। By how much percent must one reduce the consumption so that the expenditure does not increase. इसका मतलब यहाँ पे क्या पूछ रहा है, कह रहा है कि एक नए बजट में पेट्रोल की प्राइस बढ़ जाती है 10% से, ठीक है, पेट्रोल की प्राइस बढ़ती है 10% से। अब पूछा है कि कितने परसेंट से हमें पेट्रोल का कंजप्शन, पेट्रोल यदि हम जितना भी लीटर पहले यूज़ कर रहे होंगे उसका कितना परसेंट हम घटा दें कि जो खर्चा है वो ना बढ़े। कहने का मतलब ये है कि पहले मान लीजिए कि एक्स लीटर, एक्स लीटर यदि यूज़ कर रहे होंगे पेट्रोल, ठीक है, और यदि प्राइस बढ़ गया, ये पहले यूज़ कर रहे थे, और जब प्राइस बढ़ गया तब मान लीजिए कि हम लोग सोचे कि खर्चा ना बढ़े, इस कारण से हम एक्स से घटा करके और वाई लीटर यूज़ करना स्टार्ट कर दिए। तो बस यहाँ पे यही पूछ रहा है कि अब पहले एक्स लीटर यूज़ करते थे, अब कंजप्शन घटा दिए क्योंकि एक्सपेंडिचर नहीं बढ़ाना चाहते थे, खर्च मतलब न बढ़े, इस कारण से हमने क्या किया था, एक्स लीटर से वाई लीटर कर दिया, मतलब घटा दिया, यहाँ पर घटाया गया है, ठीक है, ऐसा आप लोग सपोज कर रहे हैं, मैं आपको समझा रहा हूँ एक्चुअली। तो बस समझिए यहाँ पर मैं क्या बताना चाहता हूँ। तो पहले एक्स लीटर था, अब कंजप्शन माने एक्सपेंडिचर न बढ़े, मतलब खर्च न बढ़े, इस कारण से हम जो पेट्रोल का जो कंजप्शन है वो घटा करके वाई लीटर कर रहे हैं अब। तो बस यहाँ पर यही पूछ रहा है कि कितना परसेंटेज ये घटा है। तो यदि आपको एक्स पता हो और वाई पता हो तो पर, Percentage ऑफ रिडक्शन पता कर लेंगे बिल्कुल आसानी से, है कि नहीं। तो इसी को फाइंड करने के लिए हम सब कुछ यहाँ पर सॉल्व करेंगे। तो ध्यान समझिएगा कैसे कर रहे हैं हम, यही एक्स और वाई कैसे मानेंगे। तो इसी एक्स को हम मानेंगे 100 लीटर, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आपको फिर से बताता हूँ। पहले मान लेंगे कि शुरू में आप 100 लीटर यूज़ कर रहे थे, यहाँ लिख लेते हैं सोल्यूशन। तो पहले आप यूज़ कर रहे थे 100 लीटर, ठीक है, और ये मान लेते हैं कि 100 लीटर जब यूज कर रहे थे आप, तो इसका जो प्राइस था वो 100 रुपीज़ था, ठीक है। अब हुआ क्या कि पेट्रोल तो ठीक है, पेट्रोल तो 100 लीटर ही है, बट इसका प्राइस बढ़ गया। प्राइस कितना हो गया, 10% इंक्रीज हो चुका है। तो पहले आप जो 100 लीटर लेते थे, अब वो जो 100 लीटर है वही 100 लीटर अब मिल रहा है आपको 110 रुपीज़ में। 10% इंक्रीज हो चुका है। पहले था 100 रुपीज़, अब हो गया 110 रुपीज़।
मतलब हमने क्या किया है यहाँ पर टेन परसेंट इंक्रीज कर दिया है हंड्रेड में। तो पहले हंड्रेड रुपीज़ मिलता था, अब हंड्रेड टेन मिलेगा। तो कैसे हम लोग परसेंटेज इंक्रीज निकालते हैं? यदि यदि हंड्रेड में आप ऐड करोगे, प्लस करोगे हंड्रेड का टेन परसेंट निकाल कर, तो डेफिनेटली आपको ये कटेगा, ये कटेगा और टेन बचेगा केवल, टेन इसमें ऐड हो जाएगा, मीन्स वन हंड्रेड टेन। इसलिए मैंने लिखा है यहाँ पर वन हंड्रेड टेन रुपीज़, मतलब टेन परसेंट यहाँ से इंक्रीज हो चुका है, टेन परसेंट इंक्रीज हो गया। सो, अब आपको समझ में आ गया होगा, पहले मिल रहा था हंड्रेड लीटर हंड्रेड रुपीज़ में, अब हंड्रेड लीटर जो है पेट्रोल मिल रहा है वन हंड्रेड टेन रुपीज़ में। लेकिन अब यहाँ पर दिया हुआ है कि कितना ये जो पेट्रोल आप हंड्रेड लीटर यूज़ कर रहे थे, अब चाह रहे हो आप कि ये हंड्रेड एंड टेन रुपीज़ में ना हम खरीदें बल्कि हंड्रेड रुपीज़ में ही खरीदें, बस ये पेट्रोल का प्राइस जो है घट जाए। तो यहाँ पर आपको यूज़ करना होगा यूनिटरी मेथड, यूनिटरी मेथड, ठीक है। तो क्या करना होगा, हंड्रेड एंड टेन रुपीज़ में नहीं खरीदना आप चाहते हैं, आप चाहते हैं कि हंड्रेड रुपीज़ ही रहे। कर रहे हैं आप एक्सपेंडिचर डज not increase, माने जो एक्सपेंडिचर है वो इंक्रीज ना हो, मतलब आप हंड्रेड एंड टेन रुपीज़ में नहीं खरीदना चाहते, बल्कि आप चाहते हैं कि हंड्रेड रुपीज़ में ही खरीदूँ, भले ही मुझे ये कंजप्शन मतलब हंड्रेड लीटर पेट्रोल ना ना खरीदूँ मैं, बल्कि हंड्रेड से कम ही खरीदूँ। तो कितना हंड्रेड से कम खरीदेगा ये, तो उसके लिए हमें यूज़ करना पड़ेगा यूनिटरी मेथड। कैसे करते हैं इसका यूज़, ध्यान समझिएगा। वन हंड्रेड टेन रुपीज़ में मिल रहा है तो इसको लिख सकते हैं उल्टा करके ऐसे हम कि वन हंड्रेड टेन रुपीज़ में मिल रहा है कितना पेट्रोल, हंड्रेड लीटर। अब यहाँ से आपको निकालना है कि एक रुपीज़ में कितना मिलेगा, तो वन रुपीज़ में मिलेगा, इधर यदि हम हंड्रेड एंड टेन से डिवाइड कर देंगे तो वन रुपीज़ आ जाएगा, इधर भी डिवाइड करना पड़ेगा हंड्रेड एंड टेन से। इसी को बोलते हैं यूनिटरी मेथड, मतलब कि एक यूनिट में निकालना। तो हंड्रेड में डिवाइड करेंगे वन हंड्रेड टेन से, तो hundred upon one hundred ten litre मिलेगा वन रुपीज़ में, लेकिन आपको निकालना है हंड्रेड रुपीज़ में, तो हंड्रेड रुपीज़ से मल्टीप्लाई कर दीजिए फिर से यहाँ पर, तो हंड्रेड रुपीज़ में आपको मिल जाएगा hundred upon one hundred ten multiplied by hundred. मतलब केवल यहाँ पर देखिए वन रुपीज़ में आप हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे इधर लेफ्ट हैंड साइड में तो हंड्रेड आ जाएगा यहाँ पर। ठीक वैसे ही यदि हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो इधर भी आपको हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, वही हमने यहाँ पर किया है। अब यहाँ से कैंसिल आउट कर लेंगे जीरो और आपको मिल जाएगा वन थाउजेंड अपान इलेवन। इतना लीटर, इतना लीटर का जो है यूज़, मतलब हंड्रेड रुपीज़ में इतना लीटर ही मिल पाएगा, और यही आपका रिड्यूस्ड अमाउंट है, ठीक है। तो पहले कितना लेते थे, पहले लेते थे hundred rupees, sorry hundred litre petrol, अब जो है अब ले रहे हैं one thousand upon eleven litre, इतना रिड्यूस कर दिए, तब जाकर के आपका जो कंजप्शन है, मतलब जो एक्सपेंडिचर है, वो हंड्रेड रुपीज़ ही रह रहा है, ठीक है। तो अब हमें निकालना है कि जब हंड्रेड से इतना कर लिए, घटा लिए पेट्रोल का जो अमाउंट है, तो कितना परसेंटेज घटाए, ये निकालना है। यही नहीं बोला है कि भाई how much percent must one reduce the consumption. तो क्या करना है, पहले आप निकालिए कितना रिड्यूस हुआ, तो निकाल यहाँ पर लिख लेंगे percentage ऑफ रिडक्शन।
is equal to, पहले निकाल लेंगे यहाँ पर रिड्यूस्ड अमाउंट, रिडक्स मतलब क्यों लिख लेते हैं रिडक्शन अपान जो शुरू में कितना था हंड्रेड था, तो लिख देंगे यहाँ पर कि initial amount, initial amount multiplied by hundred, hundred से तो करना ही पड़ेगा ताकि ये परसेंटेज में चेंज हो जाए। तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा रिडक्शन, रिडक्शन कैसे निकालेंगे, तो पहले जितना था और बाद में जब घटा दिए इतना तो आपको बड़े वाले में से छोटे वाले को माइनस करना पड़ेगा, तो हंड्रेड में से माइनस कर देंगे वन थाउजेंड अपान इलेवन, ठीक है, ये आपको निकल गया रिडक्शन, कितना रिडक्शन हुआ, होल अपान इनिशियल अमाउंट कितना था हंड्रेड लीटर, मल्टीप्लाई कर देंगे हंड्रेड से, यहाँ पर देखिए हंड्रेड कट जाएगा बिल्कुल, ये जो बचेगा यही परसेंटेज में आपका अमाउंट आ जाएगा। तो यहाँ से यदि हम ये फाइंड करें तो आपका यहाँ पे आंसर आ जाएगा हंड्रेड माइनस ये हो गया है वन थाउजेंड अपान इलेवन, इसी को हमने यहाँ लिखा है, ठीक है। यहाँ सॉल्व करते हैं तो यहाँ मिलेगा देखिए इलेवन से मल्टीप्लाई करेंगे इधर तो मिल जाएगा eleven hundred minus one thousand whole upon eleven, ठीक है। माइनस कर लीजिए, यहाँ पे मिल जाएगा आपको हंड्रेड अपान इलेवन, इलेवन से डिवाइड करेंगे आपको मिलेगा इलेवन हंड्रेड नाइन्टी नाइन, एक बजे करी ओवर वन अपान इलेवन इतना परसेंट, ये भी परसेंटेज में ही था। तो यहाँ पर nine whole one upon eleven percent reduction करना पड़ा, ये आपका आंसर है, ठीक है। तो होप आपको समझ में आ गया होगा ये कैसे मैंने किया, बिल्कुल आपको समझ में आ गया होगा। यदि आपको अच्छा लगा सोल्यूशन और समझ में आ गया तो बिल्कुल एक लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में जरूर कुछ ना कुछ लिखिए। Thank you so much for watching, bye.